तुम्हारे भी दिमाग में होगा कि अगर SBI CLERK के फॉर्म को फिल कर रहे हैं तो कौन से स्टेट से फिल करें। आपने अपने स्टेट को छोड़ के हो सकता है दूसरे स्टेट को चूज़ किया होगा। अगर आपने चूज़ कर लिया है तो उसके साथ क्या-क्या परेशानी हो सकता है, क्या-क्या आगे दिक्कत आपको फेस करना पड़ सकता है। देखो, हर एक चीज़ का प्रोज एंड कॉन्स तो होता है, लेकिन हमारे दिमाग में सबसे पहले क्या होता है कि मैं एटलीस्ट अनएम्प्लॉयमेंट से एम्प्लॉयमेंट पे चला जाऊं, मैं बेरोजगार से एटलीस्ट रोजगार कहलाऊं। यही हमारे दिमाग में सबसे बड़ा होता है कि चलो एटलीस्ट नौकरी तो मिल जाएगा, कहीं बाहर रहना होगा। अगर SBI, और ये नॉर्मली क्लरिकल लेवल के हर एक एग्जाम में लगभग हो जाता है। अब मैं बताता हूँ कि अगर आपने इस तरीके के दिमाग में बात को रखा है और नॉर्मली अगर आपने अप्लाई कर दिया है तो दी बेस्ट, अगर आपने अप्लाई नहीं किया है तो इन चीज़ों को बहुत सोच समझ के फिर अप्लाई करना माय डियर फ्रेंड्स। देखो, कोई स्टेट आपके सामने दिख रहा है जहां 10 वैकेंसी और वहीं दूसरा स्टेट 2000 वैकेंसी है, तो ऑब्वियस ही बात है कि हमारे माइंड में ये क्लिक करेगा कि क्यों ना मैं उस स्टेट से अप्लाई करूं जिस स्टेट में वैकेंसी ज़्यादा है, तो मेरा जो सिलेक्शन का चांस है वो हायर साइड में चला जाएगा। ऑब्वियसली ये सबके साथ होता है। देखो, अगर आप किसी दूसरे स्टेट में सेलेक्ट हो जाते हो तो एक टाइम बाउंडेशन आपको पता नहीं कि वो कितना होगा, माइट भी आपको वहाँ पर रहना पड़ जाएगा, लाइफ लॉन्ग भी रहना पड़ सकता है, या फिर हो सकता है कि पाँच छः साल रहना पड़े, हो सकता है दस ग्यारह साल रहना पड़े। अब मैं आपको बेस्ट वे में बता रहा हूँ कि आज मेरे ही चैनल पे एक कमेंट आया मॉर्निंग में, एंड दैट कमेंट वाज कि मेरा खुद का बड़ा भाई ग्यारह साल से अदर स्टेट में है और वो ट्रांसफ़र के लिए लगा हुआ है, लेकिन उसका ट्रांसफ़र नहीं हुआ। तो ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल मिल जाएंगे, बहुत सारे ऐसे एग्जाम्पल मैंने अपने नज़र में भी देखा है कि चार पाँच सालों के बाद उसका होम स्टेट जो है वो अपने होम स्टेट में आ गया है। तो बहुत सारे हैं एग्जाम्पल्स, बट हाँ, मैं ट्रांसफ़र पे इस वीडियो में बात नहीं करूँगा। The our topic is on apply for the same state और apply for the other state. तो देखो, सबसे पहली बात कि अप्लाई अगर आप अदर स्टेट में करते हो तो माइट भी आपको वहाँ पर उस स्टेट में लैंग्वेज इशू हो सकता है, उस स्टेट में आपको रहने का इशू हो सकता है, उस स्टेट में आपको खाने का इशू हो सकता है। मैं बिल्कुल बेसिक पे बात करूंगा, ठीक है। आपके लिए वो स्टेट अगर नॉन है तो दी बेस्ट, अगर अननोन है तो बहुत डिफ़िकल्टी होगा स्टार्टिंग में। चलो एक साल आपने देखा डिफ़िकल्टी हुआ, आपने संभाल भी लिया, बट अब हमारे मन में क्या होगा कि कितना जल्दी से जल्दी हमारा स्टेट ट्रांसफ़र हो जाए, हम मैं अपने होम टाउन चला जाऊं, राइट। हमारे दिमाग में बस यही बात भरा रहेगा, ना आप कंसंट्रेट कर पाओगे अपने काम पे, ना ही किसी और चीज़ पे। एक खुशी जो आपके मन में होगा वो ये होगा कि आपने अनएम्प्लॉयमेंट में से बस यूएन हटा दिया और एम्प्लॉयड आप हो गए हो।
ठीक है, और वो भी SBI में। तो जो आपका खुद के नज़र में जो इमेज है वो एक, मैं दूसरों की बात ही नहीं कर रहा हूँ, ठीक है, आप समाज में क्या हो, आप अपने रिलेटिव्स में क्या सोच रहे हैं, आप खुद के नज़र में एटलीस्ट अनएम्प्लॉयमेंट से एम्प्लॉयमेंट की ओर चले गए हो, राइट। लेकिन वहाँ पर धीरे धीरे एक समय ऐसा आएगा कि आप खुद ही परेशान हो जाओगे, और अगर आपका ट्रांसफ़र हो जाता है उस टाइम पे तो दी बेस्ट। ये तो दिक्कत होगा ही होगा अगर आपने किसी अदर स्टेट से फॉर्म फिल किया है। बहुत किसी के साथ होता है होमोफोबिया, बहुत किसी के साथ होता है कि वो अकेले नहीं रह पाएंगे, पेरेंट्स के साथ रहना चाहते हैं, बहुत किसी के साथ बहुत तरीके का सिकनेस होता है, राइट, होम सिकनेस हुआ माइट बी। तो इन चीज़ों से आपको आगे, इन चीज़ों को आगे आपको फेस करना ही पड़ेगा if you are going to apply from the other state, if you have no any relatives there, ठीक है। अगर कोई रिलेटिव्स है तो फिर आपके लिए थोड़ा सा एक प्लस पॉइंट बनता है। बट my dear friends, देखो आज अगर आप किसी अदर स्टेट से एग्जाम को निकाल रहे हो, माइट भी एक परसेंटेज ये भी सोचना, मैं किसी को ये रिकमेंड नहीं कर रहा हूँ, बट अगर आप किसी अदर स्टेट से फॉर्म फिल कर रहे हो और आप अगर वहाँ निकालने में कैपेबल हो, तो ये समझना कि अगर आप वहाँ से कैपेबल हो तो आप खुद के स्टेट से भी कैपेबल हो, क्योंकि जो सीरियस कैंडिडेट होते हैं ना, उनका रेशियो ओनली टेन होता है आउट ऑफ हंड्रेड। और आप ये मानो कि अगर आप आज के डेट में आपने एग्ज़ाम नहीं निकाल पाए ना अपने स्टेट में और छोटे मार्जिन से आप रुक रहे हो, माइट भी आपका बैड लक होगा, बट कहीं ना कहीं आने वाले टाइम पे आपका एग्ज़ाम खुद के स्टेट में निकलेगा। बट ये तो मैंने एक पॉइंट रखा, बट हाँ ये है कि अगर आपको कुछ ऐसा लग रहा है कि मैं किसी अदर स्टेट से ही फॉर्म फुल, फॉर्म फिल करूं, तो मैं आपको रोक नहीं रहा हूं, you may, you may proceed. But ये होगा कि आप वहां अप्लाई अगर करते हो, हो जाता है, फिर भी ट्राई में लगे रहना कि आप पीओ लेवल के एग्जाम को क्रैक कर लो, ठीक है, और you can say कि आरबीआई लेवल के एग्जाम को क्रैक, क्रैक कर लो, IBPS पीओ सामने है, आरआरबी सामने है, तो आप बस अपने कंटिन्यूटी जो पढ़ाई का होता है उसको छोड़ना मत, लगे रहना ताकि आपका फिर से यहाँ पर सिलेक्शन हो पाए। लेकिन अगर आप एक बार फॉर्म फिल करके किसी दूसरे स्टेट में अगर सेलेक्ट हो जाते हो और फिर आप अगर ये होता है कि चलो अब तो जॉब हो ही गया, ठंडा पड़ जाओगे आप, आप अगर मेहनत नहीं करोगे आगे एग्जाम्स के लिए तो माइट भी आप उसी स्टेट में रह जाओगे फंस के। आज के टाइम में आप पैन इंडिया कहीं भी काम कर लो, कहीं भी आप वर्क प्रोफाइल में चले जाओ, आपको कोई दिक्कत नहीं होगा, ठीक है, क्योंकि हमारा देश ही एक ऐसा देश है कि आप आ, कहीं भी सरवाइव कर सकते हो। और मैं बस ये आपको इसलिए नहीं बता रहा हूँ कि बस आपको ज्ञान नहीं दे रहा हूँ, एक्चुअली मैंने लगभग लाइफ में नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट हर जगह रहा, ठीक है। मुझे कहीं भी कोई दिक्कत नहीं हुआ। मैंने अपना जो स्कूलिंग है वो झारखंड बिहार से किया। मैंने अपना जो ग्रेजुएशन है वो बिल्कुल साउथ में जाके किया। मैं केरल घूमा, मैं you know Bangalore में ही रहा था, ठीक है। उसके बाद फिर आप आओ तो राजस्थान, गुजरात में में भी रहा, महाराष्ट्र में भी रहा। तो मेरा मोस्ट ऑफ द टाइम ना ऐसा नहीं है कि अपने होम स्टेट में ही गुजारा मैंने। मैं फिर नॉर्थ ईस्ट चला गया, ठीक है, कुछ दिनों तक नॉर्थ ईस्ट में भी रहा। तो मुझे ऐसा फील हुआ ना कि आप अगर एक्सप्लोर कर रहे हो और आपको अगर कोई दिक्कत नहीं है तो बहुत आप इंजॉय करोगे। लेकिन जहाँ आप इंजॉय कर रहे हो वहाँ पर आपको दिक्कत भी तब आएगा जब आपको खाने का दिक्कत होगा, रहने का दिक्कत होगा, बोलने का दिक्कत होगा, लैंग्वेज प्रॉब्लम होगा, ठीक है। अगर आप इन चीज़ों को फेस कर सकते हो then you may proceed, ठीक है। मैं किसी भी पॉइंट को नेगेटिव में नहीं ले जाना चाह रहा हूँ बस। तो ये था कि आप किसी अदर स्टेट को अगर अप्लाई करते हो, अदर स्टेट से अप्लाई करते हो फॉर्म को, तो ये सारा दिक्कत आएगा ही आएगा। लेकिन हाँ, ये चीज़ है कि एटलीस्ट आप यहाँ पर अपने एक सीट को सिक्योर कर सकते हो। आप एटलीस्ट ये होगा कि आपके पास खुद को सर्वाइव करने के लिए, इवन फैमिली के फैमिली के सर्वाइवल के लिए आपके पास एक छोटा सैलरी होगा। I am not saying कि SBI बहुत बड़ा सैलरी दे देता है, एक छोटा ऐसा सैलरी होगा जिससे कि आप सर्वाइव कर पाओगे माय डियर फ्रेंड्स। तो ये है दिक्कत अगर आप किसी अदर स्टेट से फिल करते हो। फिर भी मैंने जो आप लोगों को यहाँ पर समझाया है कि आप एक बार ट्राई करो कि अदर स्टेट से फिल कर रहे हो, फिर भी कोशिश करो कि अपने स्टेट से फिल करके उस चीज़ को निकाले एग्ज़ाम, ठीक है। हमने हमें आने वाले टाइम पे ये चीज़ देखने को और भी मिलेगा कि माइट भी किसी स्टेट से कम होगा वैकेंसी, किसी स्टेट से ज़्यादा होगा vacancy, depend upon the requirement of that state कि कहाँ पर कितना वैकेंसी का ज़रूरत है। फिर भी ओवरऑल आप दे, देखो तो 8000 plus vacancy is not a bad vacancy, ठीक है। एक समय ऐसा आ जाता है कि हमें तीन चार हज़ार वैकेंसी देखने को मिल रहा है, बट ऑन द ट्रैक अगर हमने 8000 प्लस वैकेंसी देखा है, it's a good symbol for us. तो फोकस करो कि पहले अपने स्टेट से ट्राई करें, नहीं होता है तो फिर अदर स्टेट से ट्राई करो। बट मैंने इस वीडियो में कहीं भी ट्रांसफ़र रिलेटेड बात नहीं करा है। अगर आप कहीं सेलेक्ट हो जाते हो तो माइट भी आपका ट्रांसफ़र हो सकता है, माइट भी आपका ट्रांसफ़र नहीं भी हो सकता है। तो इस चीज़ के लिए रेडी रहना, जो आगे आपको दिक्कत फेस करना है, माइट भी आप आ, कुछ ज़्यादा ही फेस करो, माइट भी आपको थोड़ा कम फेस करना पड़े, बट करना पड़ेगा, ये चीज़ है, रियलिटी है, ठीक है। तो आई थिंक इतना ही सफिशिएंट होगा अगर आप इस चीज़ पे कुछ जानना चाह रहे हो। बट स्टिल अगर आपके पास कोई और ज़्यादा डाउट है या फिर और कोई क्वेरीज है, then you can ask me on my Facebook, on my Instagram और on the comment of YouTube channel, ठीक है। मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे देता हूँ, ठीक है my dear friends, thank you.